Hello students, welcome back to COS logs. So twelfth की maths में हम लोगों ने differentiation की बेसिक टेक्निक्स को डिस्कस करना स्टार्ट किया है। So one by one we have discussed various techniques of it. आज हम लोग उसी series में आगे बढ़ने वाले हैं एंड आज का हमारा टॉपिक है logarithmic differentiation. सो कुछ कुछ फंक्शंस हमारे ऐसे होते हैं जिसमें हम लोगों को दोनों तरफ log लेना पड़ता है and then we solve further. So इसमें एक चीज बहुत क्रूशियल है कि हम ये कैसे आइडेंटिफाई करेंगे कि हमें कहाँ पे दोनों तरफ log लेना है या किस टाइप के क्वेश्चंस में इसकी नीड है, तो हम वो भी समझेंगे and we'll also solve some good questions of this topic. So let's start. सबसे पहले मैंने ये तीन फंक्शंस लिए हैं, इसमें x जो है वो तो वेरिएबल रहता ही है और a, n ये सब क्या रहते हैं, कॉन्स्टेंट्स। सो जो पहला कैटेगरी है इसमें क्या है, वेरिएबल की पावर में कांस्टेंट है और ये अपोजिट है, कांस्टेंट की पावर में वेरिएबल और यहाँ पे वेरिएबल की पावर में वेरिएबल। सो ये वाला हम लोग पहले भी सीख चुके हैं, x to the power n वाला। इसका एक एग्जाम्पल ले लेते हैं, जैसे यहाँ पे x की पावर फाइव। सो इसका हम लोगों ने फॉर्मूला देखा था, n x n minus one होता है, मतलब ये क्या हो जाएगा फाइव एंड x की power five minus one that is four. तो इसका derivative is quite simple. Now ये दोनों जो कैटेगरी हैं इसमें हम लोगों को दोनों तरफ log लेना पड़ता है तभी सॉल्व हो पाता है। तो पहले इसका समझ लेते हैं, कांस्टेंट की पावर में वेरिएबल का, फिर वेरिएबल की पावर में वेरिएबल का करेंगे। सो, ये कोई फंक्शन है मेरा, उसको मैं y लेट कर लेता हूं, y is equals to a to the power x जैसा मुझे क्वेश्चन में दिया है। Then I take log both the sides. Then log की एक प्रॉपर्टी होती है, log m to the power n, अगर उसकी पावर में कुछ रहता है तो वो सामने आ जाता है। तो ये क्या हो जाएगा, x log a, and L H S में तो log y चल ही रहा है। अब हम लोग दोनों तरफ डिफ्रेंशिएट करते हैं तो log y का क्या होगा, one by y d y by d x, और यहाँ पे log a कांस्टेंट है बाहर आ जाएगा, x का क्या हो जाएगा वन। सो अब हमें d y by d x की वैल्यू चाहिए तो y इधर भेज देंगे, y इंटू log a, और y की वैल्यू है क्या, a to the power x. So a to the power x का डेरिवेटिव क्या आया, a to the power x log a. Now next we'll start with variable की पावर में वेरिएबल। सो हमने इस फंक्शन को y लेट कर लिया, y is equals to x to the power x. Now what we'll do, take log both sides. So log y is equals to log of x की पावर x. अब हमें मालूम है log m की पावर में अगर n रहता है तो क्या हो जाता है, n log m हो जाता है। सो, यहां पे भी x सामने आया और ये हो गया log x।
अब हम क्या करेंगे? Will differentiate both the sides so log y का क्या होगा? One by y d y by d x अब पिछले केस में यहाँ पे log a था, जो कि कांस्टेंट था तो वो बाहर रुक गया था। बट यहाँ पे दोनों ही वेरिएबल हैं तो हमें क्या लगाना पड़ेगा? Product rule yes product rule हम लोगों ने लास्ट क्लास में डिस्कस किया है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा मैं। सो आफ्टर वॉचिंग that आपको ये अच्छे से समझ में आएगा। सो, इसमें क्या होता है? पहले हम लोग फ़र्स्ट फ़ंक्शन का करते हैं तो x का क्या हो जाएगा? वन सेकेंड वाला एज इट इज फिर फ़र्स्ट वाला एज इट इज तो सेकेंड का करेंगे log x का वन बाई एक्स तो यहाँ पे x x got cancelled so ये क्या आ गया मेरा? वन प्लस log x आ गया। और ये y इधर आ जाएगा तो dy by D x क्या आ गया? Y one plus log x and y की वैल्यू क्या है? X to the power x so x to the power x bracket में वन प्लस log x इसका फाइनल डेरिवेटिव होगा लॉगरिथमिक टेक्निक से। सो, यहाँ पे हम एक चीज़ कंक्लूड कर सकते हैं कि जब भी भी हमें वेरिएबल पावर में दिया रहेगा तो हमें log दोनों तरफ़ लेना ही पड़ेगा क्योंकि उससे क्या हेल्प मिलेगी? हम लोग log की ये वाली प्रॉपर्टी का एडवांटेज लेते हैं और जो वेरिएबल पावर में रहता है वो उतर के सामने आ जाता है। फिर वो इजीली सॉल्व हो जाता है। So next in these type of questions हम लोग log यूज़ करते हैं। जब भी हमको बहुत सारे टर्म्स मल्टीप्लाई डिवाइड में या फिर स्क्वायर रूट वगैरह में दिए होते हैं तो ऐसे क्वेश्चंस में भी हम लोग log लेते हैं दोनों तरफ़ एंड वो हमें कैसे हेल्प करता है वो हम लोग क्वेश्चन की सॉल्यूशन से ही समझते हैं। सो, पहले तो हम लोग इस फ़ंक्शन को क्या ले लेंगे? Y ले लेंगे। Y is equals to under root में ये वाला पूरा फ़ंक्शन आ जाएगा। देन अब हम क्या करेंगे? Log लेंगे both the sides so taking log both the sides so what will happen log y is equals to अब log में ये पूरा टर्म रहेगा और इसकी पावर क्या रहेगी? स्क्वायर रूट है तो वन बाई टू फिर हम क्या कर सकते हैं नेक्स्ट स्टेप में? हम लोग को पता है जो पावर में रहता है वो सामने आ जाता है और log ऑफ़ ये पूरा आ जाएगा। सो ये हमें फाइनली फिर मिल जाएगा। अब हम इसमें क्या करेंगे? Log की और प्रॉपर्टी लगाने वाले हैं। Log m by n क्या होता है? Log m minus log n so ये हो जाएगा log m यहाँ पे हमारा क्या है? X minus one x minus two है। तो ये क्या log m फिर log n में क्या होगा? ये पूरा टर्म आएगा।
सो ये हो गया मेरा log m by n का log m minus log n. Then further what will do, log m n जब रहता है, मतलब जब दो फंक्शंस मल्टीप्लाई में रहते हैं तो उस केस में log प्लस में सेपरेट हो जाता है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, half log x minus one plus log x minus two, ये हो गया। इसमें भी ऐसे ही होगा, log of x minus three plus log of x minus four plus log of x minus five. अब हम लोग क्या करते हैं, दोनों तरफ differentiation करना स्टार्ट करते हैं। तो इधर हमारा log y चल रहा था, तो log y का क्या होता है, one by y d y by d x. अब यहाँ पे क्या होगा, log x का क्या होता है, one by x. Chain rule लगाएंगे तो यहाँ पे x का होगा वन, तो नो चेंज, सो हम लोग कुछ नहीं लिख रहे हैं। Then वैसे इसका क्या हो जाएगा, one upon x minus two, then minus sign. अब ये ब्रैकेट भी खोलते चलते हैं तो ये सारे टर्म्स क्या हो जाएंगे, नेगेटिव। तो इसका क्या हो जाएगा, one upon x minus three, इसका one upon x minus four और इसका one upon x minus five. अब इसमें एक स्टेप और बचा, हम लोग क्या करते हैं, y को इधर भेज देते हैं, तो वन बाई टू y हमारा यहाँ पे आ जाएगा और ये पूरा टर्म एज इट इज फिर से लिखा जाएगा। So you will get final derivative of this question in the form of half y and ये सारे टर्म्स। यहाँ पे हम लोग y की जो वैल्यू है जो हमने ऊपर लिया था उसको यहाँ पे सब्सटीट्यूट कर देंगे, सो तब हमें फिर इसका फाइनल आंसर आ जाएगा। तो in this particular question also will take log both the sides, क्योंकि इस क्वेश्चन में more than two functions multiply में प्रेजेंट है एंड ऐसे में log लेने से क्या होता है कि वो प्लस में सेपरेट हो जाएंगे एंड फिर इजीली differentiation पॉसिबल है। तो हमने इस पूरे के पूरे फंक्शन को क्या मान लिया, y मान लिया। Now what will do, take log both the sides. So log y is equals to log of cos x, cos 2x, cos 3x. Now अब क्या होगा, पहले यहाँ पे प्रॉपर्टी लग जाएगी log की, तो जब log में टर्म्स मल्टीप्लाई में रहते हैं तो क्या होता है, प्लस में सेपरेट हो जाते हैं like this. Then what we'll do, we'll differentiate both the sides. So 1 by y dy by dx, and what will be the differentiation of log cos x, 1 by cos x, then cos x का क्या होता है, minus sin x, then 1 by cos 2x, then cos 2x का क्या होगा, माइनस sin 2x, फिर 2x का क्या होगा, 2।
Then log cos three x का क्या होगा? One by cos three x, then cos three x का minus sine three x and then three x का थ्री। सो ये हो गया मेरा इन सारे टर्म्स का डेरिवेशन। अब इसको हम थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर लेते हैं, तो ये क्या होगा, d y by d x, y इधर आ जाएगा एंड ये क्या हो जाएगा, sine by cos will become tan x, यहाँ पे ये माइनस साइन है और टू है, sine by cos is tan two x, same यहाँ पे tan थ्री एक्स। देन ये y की वैल्यू हम लोग पुटअप कर देंगे और एक ये जो माइनस साइन है ये कॉमन ले लेंगे। सो, ये हमारा फाइनल डेरिवेटिव आ गया इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का। एंड इसमें हम लोगों ने क्या किया, दोनों तरफ log लिया जिससे ये टर्म्स प्लस में आ गए और फिर इसका इजीली डिफरेंशिएशन पॉसिबल हो पाया। So, uh, next question is log x की पावर में cos x। तो यहाँ पे भी हम लोग y ले लेते हैं, log x to the power cos x। Now what will do, taking log both the sides, so उससे ये cos x सामने आ जाएगा और फिर हम इसको आसानी से सॉल्व कर पाएंगे। सो log y का क्या होगा, one by y d y by d x। यहाँ पे हम क्या करेंगे, प्रोडक्ट रूल लगेगा तो cos x का क्या होता है, minus sine x, log of log x as it is, then cos x as it is. अब इसका होगा तो log of log x का वन बाई log x, फिर चेन रूल के हिसाब से log x का वन बाई x। सो यहां से मेरा dy by dx क्या आ जाएगा, y टाइम्स ये y इधर आ जाएगा तो y की वैल्यू क्या है, log x की power cos x। Then positive term को पहले लिख लेते हैं, cos x upon x log x, then minus sin x log of log x। So this is final derivative of log x की पावर cos x। इसमें हम लोगों ने पहले log लिया, फिर उसके बाद ये cos x सामने आ गया, देन यहाँ पे जब प्रोडक्ट रूल लगाए तो cos का माइनस साइन ये वाला एज इट इज, फिर cos एज इट इज, फिर इसमें log x का पहले x log x है तो वन बाई log x, फिर चेन रूल के हिसाब से log x का वन बाई x, फिर y को इधर भेज के सिंप्लीफाई करके लिख दिए। So we got final derivative. So I hope आपको ये वाली टेक्निक क्लियर होगी जिसमें हम लोग दोनों तरफ log लेके सॉल्व करते हैं। इसके हम लोग कुछ और क्वेश्चंस नेक्स्ट क्लास में कंटिन्यू करेंगे एंड देन ये वाला टॉपिक हमारा कंप्लीट हो जाएगा। इसमें आपको कोई भी डाउट है तो कमेंट कर सकते हैं एंड चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसे ही अमेजिंग कंटेंट के लिए and please share my video also.